गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप सब लोग कैसे हैं? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। स्वागत है फिर से आप सब लोगों का मेरे इस चैनल में। यहाँ पर मैंने थोड़ा बहुत आलू लिया है, गाजर लिया है और बीन्स, गोभी, फूल गोभी, इन सबको मैंने छोटे छोटे काट लिया है। आज मैं pried rice बनाऊँगी, बच्चों को ले जाना था pried rice, तो मैंने सबके लिए ही बना दिया और सब्ज़ी भी ऐसे ख़त्म हो गया था। यहाँ पर मैं कम से कम मीडियम साइज़ प्याज पाँच ले रही हूँ, कट कर ले रही हूँ। थोड़ा सा मैं प्याज ज़्यादा मिलाऊँगी pried rice में। तेल गरम हो चुका है, अब हम इसमें प्याज डाल देंगे कटा हुआ, और प्याज के साथ ही हम सब्ज़ी भी डाल देंगे, दोनों साथ में पक जाएगा। ऐसे तो फ्राई करना होता है प्याज और सब्ज़ी सब, लेकिन तेल ऐसे ज़्यादा लगता है फ्राई करने से मुझे, इसलिए मैं सब्ज़ी पहले बना ले रही हूँ। अब हम इसमें कटा हुआ सब्ज़ी डाल देंगे और सब्ज़ी को हम अच्छे से पका लेंगे। साथ में ही मैं स्वाद अनुसार नमक डाल दे रही हूँ। इसमें मैं मसाला वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करूँगी pried rice में। ये रहा एक आलू तो मैंने ऐसे ही डाल दिया था बिना काटे। और आप इसमें कोई भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं, आपको जो पसंद हो। मटर मेरे पास नहीं था, मटर भी ऐड कर सकते हैं और शिमला मिर्च वगैरह भी। मैं यहाँ पर चावल चढ़ा दे रही हूँ और चावल ना इस बार का मोटे मोटे हैं दाने एकदम, और गरम गरम तो सही लगता है, जब ठंडा हो जाता है तो ऐसा लगता है कि सही से नहीं बना है। चेंज कराऊंगी सोच रही हूँ, देखते हैं, रुको चेंज करा लेंगे। यहाँ पर मैंने सब्जी को इधर कर दिया है, चावल इधर चो इधर वाला चूल्हे में चढ़ा दिया है। ये रहा सब्जी तैयार हो रहा है और कुछ देर पाँच दस मिनट सब्जी तैयार हो गया है। और इसमें ना मैं हरे प्याज का पत्ता और धनिया पत्ता खूब सारा काट लिया है और इसको ना गरम गरम में ऐसे मिला के ढक्कन लगा के रख दूँगी ताकि थोड़ा बहुत प्याज भी पक जाए। ये रहा चावल भी तैयार हो गया है और मैं ना चावल को थोड़ा बहुत ठंडा होने के लिए रख दे रही हूँ। गरम गरम मिलाओ तो एकदम खिचड़ी बन जाएगा, हलवा सा हो जाएगा, इसलिए चावल ठंडा हो गया है। अब हम धनिया पत्ता और प्याज का पत्ता को अच्छे से मिला लेंगे, फिर हम इसमें चावल मिलाएंगे। ये एकदम खिला खिला तैयार हुआ है चावल ऐसे। अब हम इसको अच्छे से मिला देंगे। सब्जी में तो हमने स्वाद अनुसार नमक डाल दिया था, अब हम चावल के हिसाब से थोड़ा बहुत नमक बाद में ऐड कर देंगे।
लास्ट में थोड़ा सा मैं फ़ूड कलर ऐड कर दे रही हूँ। ऑरेंज फ़ूड कलर भी ले सकते हैं, मेरे पास नहीं है, ख़त्म हो रखा है। येलो और ग्रीन ही है तो मैं बस ग्रीन वाला ऐड कर दे रही हूँ। कलर मिलाने के बाद एक दो सेकेंड के लिए ढक लिया था। अब हम अच्छे से मिला देंगे, फ़ूड कलर अच्छे से मिक्स हो जाए। तैयार हो गया है ऐसे वेजिटेबल pried rice. डोले पर ही तैयार हो गए हैं, जल्दी से पैक कर देते हैं। तैयार हो गए हैं, अपना अपना लंच बॉक्स दोनों रख रहे हैं। अभी निकलने वाले हैं स्कूल के लिए। स्कूल से आ गई थी मैं और आने के बाद मैं हम सब लोगों के लिए चटनी बना ले रही हूँ। धनिया, टमाटर, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, इन सबको मैंने काट के रख लिया है। पाँच दस मिनट के लिए इन सबको हम भून लेंगे। हमेशा ऐसे ही बनाती हूँ ऐसे। बच्चों को छोड़ने के बाद जब घर आ गई थी तब मैं वीडियो बनाने के लिए देख रही थी कल सुबह। वह चटनी बनाना था, उसका वीडियो थोड़ा बहुत यही वाला शेयर करना था। तो पता नहीं मेरा मोबाइल कैसे हैंग हो गया था या कि कुछ क्या हो गया था, कुछ चल ही नहीं रहा था। मतलब वीडियो कुछ बनाने के लिए कर रहे थे तो ऑन हो ही नहीं रहा था, ब्लर ब्लर सा कुछ दिख रहा था। अच्छा हुआ फिर हस्बैंड थे, हस्बैंड उठ रखे थे उस वक्त, तो फिर हस्बैंड को दिखाया, देखना ये फ़ोन कैसे क्या हो गया करके। फिर हस्बैंड ने देखा, फिर पता नहीं क्या कुछ कर दिया, फिर ठीक हो गया ऐसे। सुबह बहुत दिक्कत हो रही थी, ऐसे सोच रही थी अब तो मैं किसी के वीडियो पे भी नहीं जा पाऊँगी। और यहाँ पर मैंने साग नहीं तोड़ा था, साग और धनिया पत्ता नहीं छांटा था, उन सबको अभी करना है। झाड़ू भी नहीं लगाया है, ऐसे कैमरा में पता नहीं चल रहा है। और बच्चों को लेने आ गई, बच्चों का भी छुट्टी होने का टाइम हो गया था। और धूप इतना हो रही थी यहाँ पर, बस कैमरा ऑन करके छोड़ दिया था। पेरेंट्स लेने आते हैं बच्चों को, उधर धूप में रखते हैं, ठंड भी हो रही है करके आजकल बाहर निकाल देते हैं, बैठा देते हैं या तो खड़ा कर देते हैं। कभी कभार सारे पेरेंट्स यहाँ आते हैं, फिर अपने आप बच्चे ले आ जाते हैं अपने पेरेंट्स को पहचान कर, या तो सर भी भेज देते हैं कि जाओ पेरेंट्स आ गए करके। सारे बच्चे आ रहे हैं।
ये रहा बारात घर डोलीपरी के स्कूल के बिल्कुल सामने ही है। रोज सज रहा है आजकल तो ऐसे शादियों का सीज़न चल रहा है ना, इसलिए। स्कूल से आने के बाद यहाँ पर मैं थोड़ा सा lemon राइस बना रही हूँ। सब्ज़ी लेने गए थे जब बच्चों को लेने गए थे तभी सब्ज़ी भी नहीं था ऐसे। तो आज दोनों टाइम मैंने चावल बनाए हैं, सुबह pried rice और स्कूल से आने के बाद lemon राइस। बहुत दिन हो गया ऐसे lemon राइस भी कभी कभार बनाते हैं, बच्चों को भी पसंद है। पहले यहाँ पर मैं मूंगफली को फ्राई कर ले रही हूँ। साथ में ही मैंने चने दाल भी फ्राई कर लिया था और यहाँ पर मैं सिर्फ हरी मिर्च ऐड कर ले रही हूँ तड़का में। जीरा सरसों ख़त्म हो रखा है। हरी मिर्च और कड़ी पत्ता। साथ में ही मैं स्वादानुसार नमक डाल दे रही हूँ और चुटकी भर जैसा मैंने हल्दी ऐड कर दिया है। इसमें भी ऐसे कोई भी मसाला नहीं ऐड करते। अब हम इसमें चावल ऐड कर देंगे। चावल को अच्छे से मिला लेंगे। और नींबू का रस मैंने दो निचोड़ लिया था और उस टाइम ना जब डाल रही थी कैमरा ना बंद था, मुझे लग रहा था कि ऑन है। थोड़ा बहुत मैंने इसमें धनिया पत्ता ऐड कर दिया है और फ्राई किया हुआ चने दाल और मूंगफली। गरम गरम में ही सही लगता है ऐसे lemon राइस, मूंगफली और चने दाल क्रंची क्रंची। बाद में ऐसे सॉफ्ट होने के बाद अच्छा नहीं लगता। तैयार होते ही मैं बच्चों के लिए निकाल दे रही हूँ। खाना है खाना है कर रहे थे। ये रहा lemon राइस, सामने से तो अजीब सा लग रहा है, बलर सा कुछ इस तरीके का बना था lemon राइस, साथ में चटनी टोमेटो धनिया की। यही था हम सब लोगों का खाना आज दिन का और सुबह का। और ऐसे कुछ वीडियो नहीं बनाया बाद में फिर। और ये रात का है, खाना वाना खाने के बाद इन लोग चोर पुलिस खेल रहे थे, डोली परी जिद कर रहे थे खेलने के लिए पापा के साथ। वीडियो यहीं तक का था फ्रेंड्स। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe करें। Thank you, thanks for watching. मिलते हैं अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।